नमस्कार, डॉक्टर दीपक केलकस एक्सक्लूजिव में आपका फिर से एक बार सहुगत है। मैं अपने दर्शकों को बताना चाहूंगा कि डॉक्टर दीपक केलकर वैसे तो इनका नाम ही काफी है। कई सालों से अपनी सिर्वा दे रहे हैं। चाहे हो सैक्स रोग विशेशक्य हो, हेपनोटिस्म के संदर्व में हो। किसी भी प्रकार के वैसन के बारे में हो। डाक्टर साहब का नाम ही छेतर में काफी है। डाक्टर साहब आपका हमार इस कारेक्रम हादिक स्वागत। जन्यवाद। डाक्टर साहब वैसे तो हमारे जो दो एपिसेड होए हैं। उसमें हमने काफी कुछ बाते ली हैं। खास करके सेक्स रोग होगा या फिर हिपनोटिस्म होगा या शराब की जैसे वैसन को लेकर हो गया। इसका जो हमारा एपिसोड है इसमें भी हम मिले जूले ही टॉपिक्स लेंगे ताकि हमारे जो दर्शक है उनको समझने में आसा नहीं हो। टाटर साब जैसे अगर आप एक सेक्स रोग वीशे शग्या हैं। तो इसमें एक हस्त मेथून जो आता है इसका क्या अर्त होता है। हाँ जी अच्छा सवाल के आपने हस्त मेथूम इसका आर्थ यह होता है कि हाथ से किया हुआ मेथून वह स्त मेथून जो है वह स्तरी और पुरुष जब एक साथ आते है तो स्तरी और पुरुष और मेथून होता है मगर शादी के पहले जब लड़का उमर में आता है मतलब उसका सेक्स देवलफ हो जाता है तो उसको काफी इच्छा होती रहती है उससे में क्या होता है कि शिस्न में कड़क पना जाता है और उसको काफी इच्छा होती कि सेक्स किया जाता है पतन हो जाता है। मतलब जो使मेन होता है घतु घतु का पतन हो जाता है रिलैक्स हो सिफ्स कुणा नहीं यह अधसे किया हुआ एक सekras मतलब जिसने खुदले साथ में सेक्स की है समझ के चलो चौलिए जिसने आपने का कि एक आंक होता है, जुमने कि अंगी माम पक्անनीर हो सकते हैं,सके के शारिक नुक्साने हो सकते हैं, इसमें कुछ भी शारिक नुक्सान नहीं यह सब पएले गई है भलत वेम्या इस यह जो है कि एक दम कैनल की बीलकुल की नॉरले में कुछ भी ऐसा खराब कि वीरे कमा दिया तो कुछ नुकसान होंगा, हाथ से किया, तो शिसन बहुत कमजोर हो जाएगा, ऐसा कुछ भी नहीं, भीमारी नहीं है, यह बिल्कुल नार मरले, और यह, मैं तो बोलता हूँ कि करना अच्छा है, करना अच्छा है इसलिए कि उसमें सेक्स जैसा उसको अनन और घसा नुए से जो मतलब यह बोगहि क्यों कोई है, तो सब सेक्स सकता है, इसलिए को समय समय कोई गलत नहीं, अक्दम क्योंने हैं, और हर देखतीं है, किए कुछ। उसमें कहड़ा भी नहीं है, और eerste हो कि itself करते हैं। बच्पन से बता जाता है जो धार्मिक किताबे हैं उसमें पढ़ते रहते हैं कि ब्रह्मचर ही जीवन है और वीरे नाश यानि मृत्यू तो ये शब्दों में इतनी सच्चा है ये बिलकुल सच नहीं है ये क्या है कि हमारे किताबों में आयुर्यदा में ऐसा कभी सारा लिख हुआ है कि वीरे जो है वो अपने पास में रखना चाहिए अपने बाडी में रखना चाहिए उसका पात वीरे पात नहीं होना चाहिए जीवन ऐसा बोला गया है कि वही एक वीरे का बून जो है वो असी खून के बून के बराबरी के होता है तो जब एक बून आप वीरे का चैनल नाश करते हो, तो ऐसी बुन खुन के चले जाते हैं. ऐसी इक लिखा होता हूरा है. तो यह बिल्कुल तब गलत है, वरिये, रोज तैहर होता है. और रिश्यक्स के विचार आने से जल्दी तैहर हो जाता है, और वो तयार हुआ विर्य जो है उसको तो बाहर आने का ही है बाहर आना चाहिए उसने बाहर ने आएंगा तो अंदर उसका होंगा क्या जो थेली रहती है विर्य जमा होने की वो थेली में जमा होता है और वो रोज जी तयार होता है जैसा पेशाब रोज हम करते है और पेशा ब Сп्तनो बंग्साम समय आहा है तो भ्या जाएगा, ऐसा वीरिया का या है, कि वीरिया की थेली भर जाती है, अमर में अने के बाद में और थेली भरने के बाद में हाथ से नहीं निकाला तो ऐसे ही भ्या जाएगा? ररटर Finnish िसमें सप्नो दोष को भी प्रकार आता है रहा हां विरिय तो उसको बोलते हैं एक्छिलिए को दोष नहीं है मगर उसको नाम दिया है ऑच सप्नो दोष जपनो प्ञार एससा नाम दिया है तो Nocturnal emissions उसको बोलते हैं मतलब सपने में व्ह种पने में कोई ऐसे सेक्स उसको पुरा अंदर से आया हुआ है, हर्मोंस तैयर हुए, तो उसमें फिर सपने में भी धातूपात हो जाता है, और वह एकदम सरासर वह भी नार्मल है, उसमें कोभी कोई प्राब्लम नहीं है, जैसे डाटर अब आपने हस्ता मेतून बताए कि पुरुष करते है, ज् स्त्री भी हस्त मेतून करती है, स्त्री को योनी लिंग रहता है, जैसा पुरुष का लिंग रहता है, जैसा स्त्री को भी योनी लिंग रहता है, एक दम छोटा रहता है, एक दाने कैसा रहता है, और स्त्री को भी समाधान यदी सेक्स का होना है, और कोई कारेंट से, मतलब उसको समाधन मिलता नहीं है तो शादी होने के बाद में भी शादी होने के पहले भी वो खुद का समाधन शादी होने के पहले कर सकती है हस्तमेथुन करने से और काफी सारी स्त्रियां जो है वो हस्तमेथुन करती है खुद और खुद ने खुद से उसको एकसाइटमेंट लाक में स्राइब करने हस्तंमयतुन करने ह्सतंमयतुन करते रहते हैं कि अधत तो इसको पूरा दिनवर में वह श्टंमयतुन ने करते जाघा हा रा कि prostITY और वो दिनवर में हस्त में जूनि किया जा रहा है, मतलब उसकी इच्छा नहीं होते हुए भी वह तो फिर उसमें वह घातग हो सकता है, कि बहुत ज्यादा कर रहा है, और फिर उसमें लिंग में चाले आ सकते है, क्योंकि समझो घर्षन ऐसा बार-बार ऐसा करता है, तो लिं हुई है और शादी होने के बाद में भी फिर हस्त महतून करने को अवशकता नहीं है शादी होने के बाद में तो वह समागम करता है महतून करता है अपने पत्नी के साथ में उसके बावजूद भी मतलब पत्नी घर में है और उसके बावजूद भी समझो हस्त महतून कर रहा है और वो उसके पत्नी के साथ में सेक्स नहीं कर रहा है, तो फिर उसको बोल दे कि नहीं कुछ तभी उसमें गड़ बड़ है, और उसका इलाज करना जरूरी है, वैसे और ऐसा है कि समझो, उसकी पत्नी बाहर गाओ गई है, काफी दिन से मतलब अकेला है, तो भी लोग शादी क करते हैं, और वो भी नर्मल है, क्योंकि पत्नी घर में नहीं है, तो हाथ से करना क्या प्राबलम है उसमें, या पत्नी प्रेग्नन्ट है, प्रेग्नन्स है उसको, और प्रेग्नन्स है तो फिर आखरी आखरी मेनों में सेक्स होता नहीं है, तो उसमें भी वो कभी करता है, या पतनी बिमार है जिसमें सेक्स अलाउड नहीं है उसमें इच्छा होती है तो ऐसा शादी के बाद में भी नॉर्मल है मगर जब पतनी घर में है और पतनी सेक्स करने के लिए तयार है और तभी भी कोई हस्तमेशिन कर रहा है तो फिर वह अगश्तन हो सकता है अभी आपने पूचे उसके लिए दवाई का है, तो उसमे कोई दवाई नहीं है, ऐसे देखा जाये तूदू हम क्या करते है कि उसको पुरा समझ लेते हैं, उसके साथ में बातचीत करते हैं, ऐने ऐसे बहुत कम लोग आते हैं कि उसके हैबिट लग गई, ऐसे बहुत ही कम आ कि अत्यादिक जो हस्ता मेरितुन से शारिरी कमजूरी हो सकती है कि कोई पहले ऐसी समझ थी कि गाल फोले अगर बैड़ गर किसी अगर दुबला अंदर जा रहे हैं आखे अंगर काली हो गए अंदर जैसे धसी भी दिखाई दे रही है तो एक कुछ तुभी है उसको भी सामग व्यश्पन से ऐसा अंजरर है हमारे क檸्चर मेरे ऐसा है कि हस्तमेथिन करना जलत है अभी सेखेंव क्योंन है और वह सेक्स रही है मतलब भih Geral मेर्श जो है कि हस्त cents करना करना खलत है अब जब इसका पगड़ा दिमाग के ऊपर है तो होता कि अस से फिर परेशानी दिमाग म में अपराधी पंड की भावना थी कि मैंने कुछ रaz घ्लिकिया और उसको अपना मन खाते रहता है फिर वो भी उसको और नमं में रशन करते अधने करतें तो अपनी रहा तो नहीं इच्छा तो हो रही उसमें आनंद तो highlights and then must do color और मन फ़न् Alex अब समझें भूख नहीं लगना और खाना कम कर दिया तो उसका वजन कम होना है उसके गाल बैठना है तो उसके करना अभी मेरेको कमज़री आरही है एक तो दिमाग के टेंशन के वज़े से है कि अपना हस्ते में तुन कर रहे हस्ते में तुन कर रहे हए अच्छा नहीं है बिलकुल बूरा है और तब भी करते जा रहे तो उससे एक तो अपराधिपन की भावनात है घिल्टी दोशी खुद को ठहराना और वहां से उसको डाउन हो जाना और दूसरा फिर मैं भीमार फिर खाना कम कर देता तो उससे और कमजूरी आती है फिर गाल बढ़ जाते है और फिर सब वो फिशय साइकल जो है चक्र भी हो है उसमें फज जाता है यानि हस्ता मैतुन से शारेरिक कमजूरी का कोई संबन नहीं है तो डाक्टर साब मानसिक्ता और कुछ फरक पड़ता है उ उसको अपने कल्चर में अपने संसकार में अपने समाज में ऐसा है कि नहीं करना चाहिए तो फिर उसको डिप्रेशन आता है कि मैं कर रहा हूं यह गलत कर रहा हूं और फिर मैं गलत कर रहा हूं मैं ऐसा नहीं करना चाहिए था ऐसा फिर उसको लगता है और उसमें डिप्र पेपर में जाहराए राती है कि लिंक बड़ा करना है तो हमारे पास मैं यह मशीन है उस रब्लता कि अपना लिंक अमज़र हो गया लिंक में करक पना नहीं आ रहा है हैं तो फिर वह पेपर में जाहरा थे वहाँ चले जाएंगा फिर तुन्हे बहुत गल्ती किया है और ऐसी करना चाहिए तर उसको और डिप्रेशन आता है उच अकरिब में बस जाता है ठाक्टर साब मान लीजे कोई एक युवक है जो हस्त महितुन का आदी है आदी यानि रोज एक दुदिन में या रोज संभुक ने हस्त महितुन करता है तेकि शादी के बाद वो संभुक में सपल में उप रहता है जो पान्रों को प्रावलिम नहीं है अको हस्त मेमितुन में हमन उप स्यों सम्झो तरहा है घर्शन करता है ज्या ज्या मतलब लेंगिक मतलब उसका समागम जो होता है किरिया जो होती है उसमें लिंग अंदर बाहर होता है तो वह है सरी कही है एक्चुलि इसमें हाथ वह है उसमें लिंग हो रहा है पाकि उसमें फरक कुछ भी नहीं है तो हस्तमेदुन करने से शादी के बाद में कुछ भी तो उसको प्राब्लेम आजाएंगा और वो कुछ दोस्तों का जो सुनेवा कुछ रहता है कि उने बहुत बार किया हुआ है यह कहीं पढ़ा रहता है किताब में यलो बुक्स आती है बस्टेंड के उपर मिलती रहे लेकी उपर मिलती है ऐसे उसका मालूम ने कौन राइटर है कुछ रहे लिखा है कि उसमें क्लियर कट लिखा है कि हस्तमेदुन करने से कुछ भी होता नहीं है कोई गरत काम नहीं है बिल्कुल करना चाहिए नार्मल है उसमें कुछ पाबलम नहीं है जो भी अगर ऐसे कुछ समस्याव से जूज रहे कहीं तो भी मांसी गूरूप से तो उन लोगों ने भ्रामक विग्यापनों में पड़ते वे जो इसके विशेशक के डाक्टर उनसे सला जरू लेना चाहिए बिल्कुल डाक्र साब आप इतने सालों से इस विशे को लेकर प पर्मान में और मांसी कितने पर्मान में होती है चालीस साल के उमर के पहले यदि कोई बीमारी सेक्स के होती है तो ज्यादा तर वह मांसी कारण से है 40 साल के पहले, कुछ होती है तो, ज्यादा दर्मानसिक कारण है, 40 साल के बाद में कुछ हो रहा है, और वो पहली बार हो रहा है, तो हो सकता है कि उसके लिए शैरी कारण हो सकता है, और लिंग में कड़क पना नहीं आता है, उसके लिए फिर शैरी कारण हो सकता है, और वो कार सारे कारण हो सकते है कि जिसके वज़े से खुन जो है वो लिंग में पहुंचता नहीं और लिंग में खुन पहुंचा नहीं तो फिर वो लिंग में कड़कपना आता नहीं है न तो चार्स साल के पहले हो गया तो मोटा मोटा हिसाब को मानिसिक है चार्स लिए पाइज़ां पहले होता है फानी का सब्सक्राव यह गाँ वी दें आता कि इसा में पिछले बार भी बताया था कि दवाईया निकलिये पिर अभी इनजेक्शन पिर पिर अभी इनजेक्शन से डेके वह सकता है अभी जैसा मेरे पास मेब एक कपल आये था पति पत्नी आये थे अभी उनोंने सब ट्राय करके रख दिया जैसा उन्हें सब दभाई खा लिया, एरबितिक हो गया सब दवाई हो गया। उनको मैंने बाला भी आपको nisillig की ज़रौते कहना हूंब उसके साथ मैंने उनको पापेवरें का इंजेक्शन लिग में जेना पड़ता है ay उसको अग अंचीन था दिमाग में कि मैं करी नहीं पाऊंगा तो उसको जैसा डायबेटीटीस के लोक, जैसा खुद इंशीलिन लेते है वैसे यह injection है कि यह लेना परता है खुद ने खुद से है कुछ भी से इंजिच्षिन के लिए इसको ट्रेनिंग दिया तो सिखाया। कहरें उसके सरे ऐलिक शहा दिया। इसने क्या होता है। वो क्रती के लिग करए रिए है। Бूँ से लिठक बना आ जाग या। उसका सक्स हो गया। scrutiny कि उसको सकता है। मैं झाल सकता हूं। उसका confidence बढ़ गया उसने और एक बार ले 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 तु इंजेक्शन ताकि और confidence बढ़ गया और बाद में उसका confidence बढ़ने के बाद में फिर अगर शुरू है तो फिर इंसुलीन के समान तो इसा कुछ भी नहीं हो क्यों confidence का ही प्रॉब्लम रहता है एक बार confidence आगे कि अपन कर सक है पर बाद में उसका एक बार लाइन पर लग गया हो जाता है फॉर्चिनेटली इसमें कि पत्नी का हिस्सा है वह बहुत महत वका है पत्नी ने शान्ती रखना बहुत जरूरी है इतले उसको कॉंसिलिंग कर दे कि पत्नी की शान्ता था उसमें उसके पीछे टेंशन लगाय है कि देखो यह आपको नहीं होता है तो फिर मैं जारी माय के या फिर यह संबन अपने खराब हो जाएंगे या फिर मेरे को डिवर्स चाहिए तो फिर इसमें ऐसा टेंशन दिया पहले यह टेंशन में रहता है पत्नी ने और कुछ से भी घरबड कर दिया इधर कि नहीं तो पत्नी का रहते हैं वित्ते में हुआरे कुर्स ऑगम करते हैं चाहिए पर आपक किस परकार का रूगीistant आते हैं ये उसके साथ-साथ शीगरेट स्थिवरी आते है लोग उसके साथ-सात शियकरेट बडी तंबगुत् szczu रखोगई और किसb reuniteaza प हमारे पास में जो आते हैं और फिर गान्या और बहुत कम परमांट में ब्राहुन शुकर तो ज्यादा तरक तो है शराब के लोग कि आते हैं और शराब मतलब उसमें जब तरह की शराब और वो लोगों को ऐसा है कि वह एक आध़ी बन चुक एह वो तो उसमें दो प्रकार है कि एक खुद हो के आता है कि नहीं मेरा हिलाज करना है déjà वह खुद हो के आ गया तो बहुत hotspan है इसका हिलाज करना और वे उसमें 100% result मिल जाते है काफी चारे लोग लोग आतेंioni की मेरे कोह आदे यह हिलाज करना हिदा तो उनके फिर घर वाले आते है, घर से कोई लोग आते है, बोलते हैं इनके लिए कुछ ना कुछ इलाज करो, दवा ही दो, उनको पकड़ के लाएंगे, वह एडमिट करवाएंगे, जवर्दस्ति उनका इलाज करवाएंगे, और फिर एक बार उसका नशा उतर गया, दो-तीन और फिर जर्दस्ति में को एक बार गली गये, और बाद में उसने शराब पिया, तो उसकी बिएक्षन कल然 या resultingा καुछ लिएक्षन आती है, य। काभी उसका बीथा काकूछ ना कंशव दास खूछ आना का यर्मित कुन ये मालूम है जूर्द के ये की लिकलेह, वह बहर के विज्यापन आते है कि शर्तिया शराप छुड़ा ही है, ना सांगता है, तो यह सच होते है कि कहीं तो भी विज्यापन चब्स चब्स शब्स का जगलरी है और यह क्वैक से हैंना ऐसी गेरेंटी रढ़ी थी तंपसे तो शराप की सब दुपाने प्रक्षाब आपके जो इतने साल का अनुभाव है तो उसमें कितने परतिशत लोगों ने इलाज लेने के बाद टोटली शराब बन कर दिया है हमारे पास में गर्युप गरीब करीब 80 परतिशत लोग इसे है कि वह शराब दौइयु बराबर लेने के बाद mend में छोड़ देते हैं 20 तका लोग है वह भी छोड़ते हैं लोग छिन बार अntर बार होते रहने कभी छोड़ देते फिर चार चे मे ने छोड़ देंगे पर फिर पकड़ लेंगे फिर छोड़ देने ऐसे 20 टका लोगो चालो गन चालो गन रिए वाकिए यह चोड़ दें शराब तो आपने पहले वो क्लासे वगरे भी लेते तो अभी शुरू है कि हमारा सबकॉंशस माइंड है वो सबकॉंशस माइंड है नभे परतिशत और कॉंशस माइंड है दस परतिशत हमको जो भी प्रबले वो प्रबलेम जो बैंड के वज़े से है जो भी प्रबलेम हो सबकॉंशस माइंड में वो brat jнос right है और वो सबकॉंशस माइंड को यिधी लाइन में लाने का है और उसको बराबर जू इसको बुरी आदत है तो लिए गोड सवार है गोड को कंट्रोल करना है तो इन्सृ इसा है की छिपनाडिजम में हम उनको सिखाते की सूचना देखे सुचना देखे, सजेशन देखे, सजेशन देना, और सबकॉंचास माइन को लाइन मे लाना, कंट्रोल करना, ताकि उसमें जो भी बिमारिया है, वो ठीक हो जाएगी, जैसा चिंता है, भय है, फिर लोगों को बाहर जाने का बहुत डर लगता है, फोबिया, इतनी बड़ी बि के लिदेखाना है, ताकि होऱ डेकर देखाना है, पानी देख गर मिदलनृ का जाएगी, इसमें सबसे जादा है उसमें इतनी घपना रहती है, छाति में दढकन हो जाती है, पसिना अक्टर हो जाता है, और उनको बाहर है क्या हों कि ऽस आज अकेला रहना उसका भी डर लगता है कि मैं अकेला रहूं और मर जाओंगा तो कोना आएंगा तो अकेला रहते नहीं हो दूसरे इसके साथ साथ मतलब जैसा हाट अटाइक है, बाहर जाना है, पाने का डर है, उचाई का डर है, सफर करने का डर है, कोई एनिमल्स जो है, उनका डर है, तो उसे कभी सारे डर है, इसके साथ साथ दूसरा जो है, वो है कि बार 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 विचार आना, इतने विच विचार आजाएंगे उसको, बार बार विचार आएंगे, और इसमें साफसभाई की विचार जाता तर आएंगे, हाथ दोने की विचार आएंगे, बार बार हाथ दोना, फिर कोई लोग हाथ दोना की विचार आदे फिर अपने हाथ गंदे होगे तो हाथ दोने चले जाएंग जाती है, और इसमे दो प्रकार है, एक तो एक प्रकार बार बार डर आवाने, ख्यालत आने का, कि उनको मालूम है कि होंगा नहीता है, तबी बार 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 डर आता है. जैसा एक लडी मेरे पास में आई थी उसको बार-बार ही विचार आ जाएंगा आ रहा था कि वो उसके बच्चे का गला गोट देंगी ऐसा बार-बार विचार रहा है उसको मालूम है कि मैं गला गोटने वाली हूँ नहीं और उसको इत्तार रहा है कि मैं गला गोटने तो क्य निराशय के विचाराना और आत्मत्या के विचाराना तो यह तीन चार पाँच वाथी में से बहुत अच्छे हो सकती है ड्क्टर साब जैसे आप सम्भोहन स्वहें पर ही आप खोद को सम्भोहन करो ऐसा आप आपसे में ओर किया है। करता हैं कोई और जुकेशन और का में गेटकर से टो कोई भी सम्भोहन सहकता है। और वह सम्मोहन हमारे आम तर्फे विक्स को प्रेक्टिस करते वो अपना खुद का चालू कर सकता है क्लिनिक या कॉंसलिंग उसको मेरे बास मैने की जरूतनी फिर बाद में पेशेंट भी ठीक कर सकता है अब दूसरे और एक लोग है कि जो खुद के लिए आते हैं कि हमको खुद को सिखना है और फिर अपने डिपरेशन की बात की दुनिया की एक नंबर की प्रेशानी है सभी की डिपरेशन अभी काफी दिनों से वो एक चर्चा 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 ब्लू वेल गेम जिसके अंदर जो भी जो गेम जिसने बनाया है रशिया के जो उन्होंने उसने के ऐसे लोग यो खेलते हैं जो मांसी करूप से बीमार है या कहीं तुभी तनाव गरस्त हैं जिनमें नकर अत्म भावना ही जाता हैं तो आप एक मांसी उपचार विजिशग हैं तो आप इस गेम को किस नज अजिए जिए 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 तीवी मोबाइल में इंटरनेट है यूट्यूब है बाकी की अलग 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 अपस है वो खेलते बैटू इसमें फिर एक लोगों को चसका उसका लग जाता है कैसा कि कुछ चैलेंजिंग नहीं है तो उसको लगता कि ये चैलेंजिंगे मैं करके देखता हूं उसको खुद कुशे करने की इच्छा नहीं रहती, पर चैलेंजिंगे करके देखेंगे और अपन उसमें बली नहीं पड़ेंगे, और वो चैलेंजिंगे करके उसको ले जाता है, और ज्यादातर लोग जो एडिक्ट है, फेस्बूक के, वाटसाइप के, या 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 एप्स के इडिक्ट है या अलग-अलग गेमगे इडिक्ट है, वी उसमें खिचे जाते हैं, जे बार वो एडिक्ट होगा, पहली बोला कि, ऐसको बार लुजे भार को जाके मार मेर को करना है, Fitur? बढ़ें को लगता है कि मैंने नहीं करना चाहिए, बगर अच्छास मैं उसको अंदर से इतना फोर्स करेंगा कि मैंने वह करना चाहिए, तो उसमें एक से पचास अटम है, तो अलग अलग तरह के अटम दिये हो है, काफी सारा वो सर्कुलिट भी हो चुका है, कि सबेरे चार अटम है कि बिल्डिंगे मतलब तौफ लोर को आप मत्या करो, तो इसमें यह है कि अभी सेंट्रल का मतलब मेरे खाल से डारेक्टी भी आयो है, कि यह जो अब है इसको बैन करो, और इंटरनेट जो है उसके माद्दे में से लोगों को मिलना नहीं चाहिए, करके आज ही निराश के जिकार होते हैं, वो लोग ज्यादा इसमें इनाइस है, आज आते हैं fifteen himself, बच्चों की निराश ही मालूम है नहीं पड़ता है, लोगों को लगता है कि बच्चे कैसे कि निराश हो सकते हैं, बच्चों को ऐसा दिप्प्रेशन आ असकता है, अगर बच्चों को भ बार के दॉक्टर दे रहे थे अभी वो फिट है और डिप्रेशन के वज़े से उद कुछ अठके आ रहे हैं यह एक बार मैंने देख लिया तो अभी अच्छ हो गए हमारे जो दर्शक है उनसे यह कहना चाहूंगा कि अगर आपके चोटे बच्चे कहीं तो भी डिप्रेशन म हो रहे है या ऐसे बड़े लोग भी है तो वे ऐसी किसी भी भूंदू बाबा या उनको ना बताते हुए एक मांसोब चार विशेशक के जो होते हैं उनसे सला जरूर ले ऐसा हमारे सभी दर्शकों से कहना चाहूंगा ड़क्र साब यह बहुत गयन विशा है आप एक आप पाद दोराएंगे या कुछ लोग ऐसे होते हमार आप पिस में ऐसे लोग आते हैं एक बार बताने के बाद तीन बार वापस आता बताएंगे कि वह ऐसा होना चाहिए तो यह लोग मैं सब वह कहीं नकई तो भी एक डिप्रेशन के शिकार होते है तो इन्होंने एक आशा हमारे दर्शकों को हमारे कारेक्टरम जोरू पसना होंगा हम फिर मिलेंगे डॉक्टर दीपक किलकस एक्स्ट्रूज में तब तक के लिए नमस्कार थैंक्यू मईफिए तक के लिएसे भी एक बात्व एक किलकचार रशकों को हमारे D